मैं अबला नादान नहीं हूँ, दबी हुई पहचान नहीं हूँ। मैं स्वाभिमान से जीती हूँ, रखती अंदर खुददारी हूँ। मैं आधुनिक नारी हूँ। जी हाँ, आज हम महिला विशेष दिवस के ऊपर बातचीत करने वाले हैं। प्रियंका शक्ति ठाकुर, इनसे बातचीत करने वाले हैं महिला दिन विशेष कार्यक्रम में। आपको प, सभी को पता है कि देश दुनिया के इतिहास में हर साल 8 मार्च को इंटरनेशनल वीमेंस डे यानी महिला दिवस मनाया जाता है और आज की महिलाएँ सशक्त और पुरुषों के मुकाबले कई आगे है। और आज हम ऐसी ही महिला यानी प्रियंका शक्ति ठाकुर इनसे बात करने वाले हैं और जानेंगे उनका सफ़र, जो कामयाबियाँ वो छू रही है, उनका ये सफ़र कैसा रहा, ये आज हम उनसे जानेंगे। बहुत बहुत शुभकामनाएँ पहले तो महिला दिवस की आपको और बहुत बहुत स्वागत हमारे स्टूडियो में आपका। सबसे पहला सवाल मेरा आपसे ये है कि 14 साल की उम्र से आपने जो है रंगमंच पर कार्य करना, काम करना शुरू किया है, क्या बताओगी कैसा ये सफ़र था और ये सफ़र कब से शुरू हुआ और कहाँ से शुरू हुआ, क्या बताओगे?
अ, बड़ा अच्छा सवाल किया आपने। चौदह साल की उम्र से रंगमंच कर रही हूँ। रंगमंच में अ, रंगमंच में मेरा प्रवेश कैसे हुआ ये मैं आपको बताऊँगी। नृत्य नृत्य मेरा काफ़ी मतलब बचपन से मेरा शौक था क्लासिकल डांस करने का और मैं परफॉर्मेंस करती रहती थी स्कूल लेवल पर, इंटर इंटर स्कूल लेवल पर और परफॉर्मेंस स्टेट के आगे भी हमने काफ़ी परफॉर्मेंस की है। तो वहीं पे एक स्टेट लेवल की एक परफॉर्मेंस हो रही थी, वहाँ पे मेरा परफॉर्मेंस था और मैं क्लासिकल डांस परफॉर्म कर रही थी। एक डायरेक्टर को मेरा परफॉर्मेंस अच्छा लगा और उनके नाटक में ऐसा कोई दृश्य था कि जिसमें नृत्य की प्रस्तुति है। तो उन्होंने मुझे कहा कि आप हमारे ड्रामा में काम करेंगे। अच्छा, ड्रामा क्या होता है मुझे कुछ भी पता नहीं था उस समय और मेरी चौदह, तेरह, चौदह साल की उम्र थी। आ, लेकिन मैंने वो चैलेंज एक्सेप्ट किया और तभी से वो मुझे कहते हैं ना, नाटक एक चस्का है, जीने का एक सलीका है। आप अगर नृत्य करते हैं तो वो आपको सुर ताल का और आगे की ऐसी चीज़ों का जो आपको बाँध के रख देता है सुरों और तालों में, संगीत बाँध देता है, नृत्य बाँध देता है, वैसे ही नाटक है जो हमें अपनी आगे की दूरदृष्टि से कार्य को कैसे करना है, निरंतरता कैसे रखनी है कार्य में और अपने जीवन को कैसे जीना है, ये सिखाता है। तो मुझे लगता है कि ये मुझे बाद में पता चला जब मैं रंगमंच से जुड़ी और वहीं से मेरा पहला पड़ाव चालू हुआ और मैं नृत्य करते करते नाटक करने लगी। पहले बहुत छोटा सा किरदार मैंने निभाया और वो किरदार एक लहरों के राजहंस मेरा पहला नाटक था जिसमें मैंने काम किया, अभिनय किया। बहुत छोटा सा किरदार निभाया और उस किरदार के बाद मुझे एक के बाद एक किरदार मिलते गए और मैं रंगमंच में एज अ लीड एक्ट्रेस काम किया मैंने।
तो ये सफ़र तो बहुत अच्छा था आपका। आपने भोपाल में इसकी शुरुआत की, आपने नाटक में उत्कृष्ट कार्य किया है और साथ ही साथ आप यहाँ तक नहीं रुकी, आपने निर्देशन भी किया है, साथ ही निर्माण भी किया है। ये अनुभव कैसा था, क्या बताओगे?
निर्देशक तो मैं कहूँगी कि निर्देशक मैं बाद में बनी। मैं जब शादी के बाद nagpur महाराष्ट्र शिफ्ट हुई तो फिर यहाँ पे मैंने अपनी कला को वहीं नहीं रोक के रखा। मैंने कहा यार हमारा जॉनर एक ही जगह फिक्स नहीं करना चाहिए। अगर आप अभिनय कर रहे हो, अभिनय के साथ साथ आप और क्या कलाओं को अपने अंदर से निकाल सकते हो, वो कला अपने अंदर ढूंढनी होगी। तो मुझे ऐसा लगा कि शायद मैं डायरेक्शन भी कर सकती हूँ और अभिनय से डायरेक्शन, फिर प्रोडक्शन और फिर राइटिंग। सबसे ज़्यादा मतलब लास्ट ईयर तो मैंने एक नाटक भी लिखा है जिसके लिए मुझे महाराष्ट्र हिंदी साहित्य अकादमी ने मुझे सम्मानित भी किया। और शौर्या, वो भी आपके वुमेंस डे के स्पेशल जो आपका ये टाइटल है आज का, वुमेंस डे स्पेशल है, वो वुमेन एम्पावरमेंट के हिसाब से लिखी गई कहानी है, वो एक नाटक है और वो शौर्या मेरी कहानी मेरी जुबानी उसका टाइटल है कहानी का।
बहुत बढ़िया। आपका जो सफ़र है, मतलब पहले तो रंगमंच पे काम किया आपने, उसके बाद आपने नाटक लिखा, निर्देशन भी किया और निर्माण भी किया है। और ये पूरा सफ़र, ये शादी के बाद का सफ़र था जो निर्देशन और लेखक का जो काम आपने किया, तो इसमें आपको परिवार की ओर से किस तरह से सहयोग मिला?
जी। जी।
क्योंकि परिवार का सहयोग काफ़ी ज़रूरी होता है, तभी हम इतनी बुलंदियाँ छू सकते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा आपने कि बहुत ज़रूरी होता है, परिवार साथ में नहीं खड़ा है तो आप कुछ भी नहीं कर सकते। और corona काल में मैं आपको बताऊँगी, ये नाटक मैंने corona काल में लिखा जब सारा देश एक साथ बंद हो गया था और कोई भी कार्य नहीं हो रहे थे, उस समय मैंने ये नाटक लिखा। क्योंकि क्या है, कलाकार अपने आप को बांध नहीं सकता, उसको आप एक कमरे में बांध दोगे तो वहां पे भी अपनी कुछ ना कुछ कलाकारी दिखा देगा। तो तब मुझे समझा कि यार मैं एक्शन भी कितना करूंगी, देखो कलाकार को क्या है, अगर वो अपनी कलाकारी दिखा रहा है मंच पे तो ताली बजाने वाला उसके दर्शक भी तो हो, अब दर्शक ही नहीं है तो हम कलाकारी किसे दिखाएंगे।
बिल्कुल।
तो फिर ऐसा सोचा कि जो हमारा क्षेत्र है नाट्य क्षेत्र, उससे रिलेटेड कुछ किया जाए, कुछ लिखा जाए, कुछ पढ़ा जाए। तो अ, मतलब ऐसा हुआ कि मैंने कई किताबें निकाली, ढूंढी, खंगाली और फिर किताबें पढ़ी और फिर मुझे लगा कि यार ये किताबें पढ़ी हैं, लिखा है, पढ़ा है, तो कुछ लिखा जाए। तो वहीं से मेरा एक सोच परिवर्तित हुई और मैंने एक नाटक लिख दिया। मस्ती मजाक में कहें कि उसको लिख दिया, फिर उसको कंप्लीट करते आई और कंप्लीट करके आई तो पता चला यार ये तो पूरा संग्रह बन सकता है, ये नाटक मतलब नाट्य संग्रह में इसको किया जाता है। फिर उसको मैंने प्रकाशित किया। और सही बात बताएं कि इन सारे सफ़र में मेरे corona काल में भी ऐसी स्थिति थी कि एक भी बाई घर में नहीं आती थी।
बिल्कुल।
आपको घर परिवार बाकी की सारी जिम्मेदारियाँ करते हुए आपको काम करना होता था। तो वो सारी जिम्मेदारियों को निभाते हुए मैंने ये नाटक लिखा है। उसमें मेरे परिवार का पूरा सपोर्ट था। वो कहते हैं कि अगर कभी कोई पुरुष तरक्की करता है तो उसके पीछे महिला पीछे खड़ी होती है। तो मैं कहूँगी कि यार ये तो सही है, लेकिन जब महिला भी तरक्की करती है ना तो उसके बैकबोन पे पीछे उसके आदमी का हाथ होता है, साथ होता है और वो बेहद ज़रूरी है, तभी वो इतनी तरक्की कर सकती है।
बिल्कुल।
और मेरे हस्बैंड का इसमें काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट रहा और हमेशा पग पग पर वो मेरे पीछे खड़े रहे मुझे संभालने के लिए। कभी गलत होता है तो भी वो मुझे गाइड करते हैं, नहीं तुम इस तरीके से नहीं, इस तरीके से काम करो, थिएटर भी कर रही हो। उन्हीं ने मुझे ये बताया कि आप एक जॉनर को तय करो। मैं ऐतिहासिक किरदारों पे ही काम करती हूँ, जिसके लिए मुझे अभी एस एन अवार्ड दिया जा रहा है। ये संगीत नाटक अकेडमी भारत सरकार द्वारा दिया जाने वाला विदर्भ का एकमात्र अवार्ड है, लेकिन ये मुझे इसलिए नहीं मिल रहा कि मैं नाटक करती हूँ, मुझे इसलिए मिल रहा है कि मैं ऐसे क्रांतिकारी अनसंग हिडन जो पैट्रियाटिक कैरेक्टर्स हैं उनके ऊपर काम करती हूँ और वो मुझे अगर पता नहीं होता, शायद रंगमंच में मुझे ये आइडिया देने वाले मेरे हस्बैंड हैं कि तुम ऐसे कैरेक्टर्स पे काम करो, उन्होंने ही मुझे ये गाइड किया। तो अगर मैं कहूँ तो ये पूरा अवार्ड का क्रेडिट भी उन्हीं को जाता है।
बिल्कुल। आपने जैसे कि थिएटर का काम किया, लेकिन थिएटर से आपका फ़िल्म इंडस्ट्री तक का भी सफ़र रहा है, तो वो कैसा रहा और वो भी कहाँ से शुरू हुआ, क्या बताओगे?
शादी के पहले ही मैंने जो फ़िल्में की वो की राजनीति प्रकाश झा के साथ, एक विवाह ऐसा भी, और उसके बाद अभी मैंने एक वेब सीरीज़ की थी आश्रम सीज़न थ्री। पर मेरे आ, मैं बहुत चूजी हूँ, मैं ऐसा ही काम करना पसंद करती हूँ जो मेरे लायक का है और जो मैं नहीं कर सकती हूँ वह मैं किरदार निभाती ही नहीं हूँ। इसलिए बॉलीवुड का सफ़र ऐसा बहुत बड़ा कुछ नहीं है, लिमिटेड और चूजी होने की वजह से काम मैं कम करती हूँ। मैं रंगमंच को अपना पायदान ज़्यादा समझती हूँ कि वो मेरे लिए बना है और मैं उसके लिए बनी हूँ।
बिल्कुल। जिस तरह से आपकी जर्नी हमने देखी, तो शादीशुदा ज़िंदगी जो है और अपने काम को आपने किस तरह से बैलेंस करके रखा है, क्योंकि आप एक माँ भी हो, एक बहू भी हो, पत्नी भी हो, क्या बताओगे?
काफ़ी चैलेंजेस आते हैं लाइफ में, आ, लेकिन सब चैलेंजेस को एक्सेप्ट करके आपको आगे बढ़ते जाना है। और रही बात सब किरदारों की, ये ज़िंदगी भी एक किरदार ही है और हम इस किरदार में निभाने वाली एक कठपुतलियाँ हैं जो अलग अलग किरदार निभा रहे हैं और यही निभा के चले आएँगे। मतलब ज़िंदगी भी एक नाटक ही है।
बिल्कुल।
सबको अलग अलग, मुझे कभी माँ का किरदार निभाना होता है, कभी बहू का निभाना होता है, कभी बीवी का निभाना होता है, तो हर किरदार में बखूबी निभाए। मतलब फिर जहाँ है, जिस वक्त है, उसी वक्त के हो जाए। बच्चे के साथ खेल रहे हैं तो थोड़ा समय उसी के साथ दें और फिर जब नाटक कर रहे हैं तो उसी के लिए करें। और सबको बैलेंस करना इतना आसान नहीं है।
पर मैं सभी के लिए कहूँगी कि इतना मुश्किल भी नहीं है जितना आप कहते हैं। अगर पंखों में हमें उड़ान भरना है तो कोई भी काम उतना मुश्किल नहीं है। आप जिद से ठान लीजिए, ये मुझे करना है यानी करना है। ये नहीं कि रात में सपने देख ले, बोले खुली आंखों से सपना देखो, सपने साकार होते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। सिर्फ सपने देखने से सपने साकार नहीं होते, मेहनत करना पड़ता है। रोज सुबह उठो और दौड़ो और भागो और अपने एम, अपना अपना गोल लेके उस पर संघर्ष करो। और हाँ, ये बात सही है कि सफलता आपको ज़रूर मिलेगी।
बिल्कुल, आज महिला दिवस के उपलक्ष्य पर आप हमारे महिला दर्शकों को खासकर क्या संदेश देना चाहोगे?
मैं महिलाओं के लिए यही कहना चाहूँगी, सभी महिलाओं को सबसे पहले वुमेंस डे की ढेर सारी शुभकामनाएं। अ, मैं ये कहूँगी कि 8 मार्च वुमेंस डे बनाने लायक सिर्फ एक ही दिन नहीं, ये 365 डेज हमें वुमेन्स का रिस्पेक्ट करना चाहिए और वुमेन्स ने खुद का भी रिस्पेक्ट करना चाहिए। रिस्पेक्ट यानी कैसे? हमें अपनी जिम्मेदारियों के साथ साथ हमारे अंदर अगर कोई पैशन है, हमारे अंदर कोई इंटेग्रिटी है कि हमें ये कर सकते हैं, हम इससे अच्छा कुछ कर सकते हैं, तो वो अपने आप में खोजिए और उसे निखारिए और भागिए अपने लक्ष्य की ओर। यही मैं उनके लिए कन्वे करना चाहूँगी मैसेज।
बहुत बहुत धन्यवाद, आप यहाँ आई और महिला दिवस के उपलक्ष्य में हमारे से आपकी जर्नी जो है, इतनी यशस्वी जर्नी जो है हमारे साथ साझा की और साथ ही साथ इससे हमारे दर्शकों को भी एक प्रेरणा मिली होगी। मुझे ऐसा लगता है कि जिस तरह से आपकी जर्नी है, जिस तरह से आप कामयाब हुई है, और ऐसे ही व्यक्तिमत्व से हम आपको मिलाते रहेंगे। आप देखते रहिए BCN NEWS. नमस्कार।
नमस्ते।